दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आईकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारतियता की मानिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगाऊं और गले और छाटे की कुछ बीमारी आए जैसे खासी है खासी में हल्दी बहुत काम किये हल्दी जो पाउडर वाली हल्दी है आदा चम्मच हल्दी सीधे मुह में अंदर डालो गले में चम्मच बढ़ो और अंदर डालो यहां पर और चुप करके थोड़ी दिर बैट चाओ तो यह हल्दी गले में लाल के साथ अंदर उतरेगी और एक खुराक में ही गले की हल्दी मेरी ठीक करेगी एक ही खुराक हमारे बच्चों को अक्सर गले में दर्द होता ने टॉंसलाइटिस का यह हल्दी एक बार खुराक दे दिया अपने उसी में ठीक है बच्चों का कई बार हम उप्रेशन करा देते tej मत करा कभी भी टॉंसल का उप्रेशन मत करा यह हल्दी है अपने घर में बहुत अच्छी और हल्दी को दूद में डाल दे, पी लो थोगी खासी ठीक होती है हल्दी को अद्रक लगाके अद्रक है ना अध्रक को भूल लोता दे पे या तो आग में और उस पे थोड़ी हल्दी डालके मूने चूसना फिली करो तो सबसे खतरना खासी इसी से ठीक होती है जिसको फूपिंग कफ कहते है। वूपिन कफ का मत यह होता है, खासते, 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 दम निकल जाया है, ऐसी खासते हैं, तो अधरक का टुकड़ा थोड़ा बून लिया है, और हल्दी मिलाके, मुह में डालते ही खासते हैं, अधरक का रस निकाल सकते हैं, तो वूपी लो, अधरक का रस एक पान का रस, पान यहीं जिसको हम खाते हैं तो अदरख शहर्द और पान, तीनों का रस एक एक चम्मच, ये पीले कोई भी हलका गरम करके, तो खराब से खराब खासी ठीक हो यह.. खांसी की और एक अच्छी दवा है, अनार का रस गरम करके पेलो, तो भी खांसी ठीक हो रहा है, यह जो अमरूद है ना, अमरूद को गरम करके खाओ, यह तुरंट खांसी बन करा देता है, ऐसे अमरूद खाओ रहना तो खांसी बढ़ाता है, लेकिन गरम करके खाओ तो खां कर देता यह यह कालियो मिर्च है कालियो मिर्च यह खासी की बहुत अच्छी दवाएं दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सब्सक्राइब करें फिर लाइप कमेंट और शेयर करें और हां हमारा एंड्रोइड एप डाउनलोड करना ना भूलें